धीर धीर से मेरी जिन्दगी में आना, धीर धीर से दिल को चुडाना, तुमसे प्यार हमें है कितना जाने जाना, तुमसे मिलकर तुमको है बताना हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है, आपके अपने यूटूब चैनल मैथ मस्ती पर, दोस्तों मैं हूँ भी पिनियादव, और धीरे धीरे आपको हमें ये बताना है, कि धीरे धीरे एकदम बेसिक से हाई लेबल तक कि हम आपको अलजेबरा का ये टॉपिक आपको परहा होगा न, फिर भी आपको आएगा, आप ऐसे सीखोगे कि आने वाला तीन पिढ़ी तक को सीखने की जरूत नहीं पड़ेगा कहीं कोचिंग ट्यूशन करके, क्योंकि आप इतने अच्छे इसको सीखने वाले हैं, कि आपको खुद लगेगा कि आप खुद एक टीचर हो, मुझे पता है कि मुझे पढ़ाना कहां से है, इसलिए घबर आईएगा नहीं, बहुत छोटी छोटी बेसिक चीज़ बताते हुए हम चलेंगे, और जो हम आपको बताएंगे हो सकता है कि आपको आता भी होगा, फिर भी आप बहुत सारी चीज़े ऐसी होगी, जो के से आप याद रख सकते हो, सबसे पहले आज हम बात करेंगे, जब अल्यवडा का बात हुआ है दोस्तों, तो बीना A प्लस B के होले स्क्वाइर के कुछ होता ही नहीं है, बहुत बच्पन से आप परते आ रहे हो, A प्लस B का होले स्क्वाइर, आप चिंता मत कीजिएगा, जो आपको आता है, हमको पता है, कि आपको इबला आता है, X पलस 1 बटा X बराबर 5, तो जट से आप करेंगे, X से स्क्वाइर पलस 1 बटा X से स्क्वाइर क्या करेंगे, 5 के स्क्वाइर 25, 25 में से 2 घटा लेंगे 30, इस सब बला हम आपको बताएंगे, लेकिन आप कितना बा करते हैं और आप कई बार करते होंगे और कुछ सवाल में आपको mistake हो जाता है प्लस कहा होगा माइनस कहा होगा कुछ सवाल तो ऐसा लगेगा कि प्लस माइनस करके बनाना है दू जोर ना है या दू घटाना है लेकिन उसमें से कोई काम नहीं राता है तो भागिये गा नहीं अगर आपको सिखना है यह पहला विडियो है पूरा स्रीज देखिएगा सब कुछ के लिएर हो जाएगा a पलस b का हौल स्कॉयर आपको पता है a स्कुयर पलस b स्कॉयर प्लस 2 a b यह फरबूला इसलिए इसको बनाया गया है दोस्तों कि अगर कोई चीज इस फर्म में है तो उसको थोड़ा सोट रूप करने के लिए आप ऐसे लिख सकते हो जैसे माल लो कहीं पर लिखा हुआ है कहीं पर लिखा हुआ है 5 का स्क्वार फिर 4 का स्क्वार फिर 2 गुना 5 पलस 5 इंटू 4 लिखा हुआ है होले स्क्वार कर देंगे उतना ही होगा ये जैसे पांच प्लस 4 नौ नौ का स्क्वार 81 होगा चाहो तो आप इस पूरे को काम करके देखो ये 81 ही होगा अब देखिए हम इतना आसानी से यह 5 प्लस 4 9 9 का स्क्वाइर कर लिए 81 हो गया कैसे समझे क्योंकि हमको यह पता था कि यह प्लस B के होले स्क्वाइर के फॉर्ण में है अब इसको मैंने जब इसको ऐसे लिख सकते तो इसको ऐसे भी लिख सकते हैं इसी चीज़ को छोटा करने के लिए कुछ फर्मूला का इस्तमाल किया जाता है गनित में ध्यान दीजेगा दोस्तों अब यह पताइए ना देखिए ना पांच के स्क्वाइर पांच प्लस चारनँ व्लस नौड़ स्क्वाइर एक ऐसी हो गया अब आजाईए अब हमा आपको समझाना चाहेंग fleet फिमाज मिया है कि उध्य अभी नए उध्य हृह में आगे पीछे कोई कहीं लिखा गया है उससे कोई दिक्कत नहीं है भया अगर 5 plus 3 है चाहे 3 plus 5 है बात तएक ही ही है इदंडों 8 ही ही होगा तो जब plus plus है तो आगे पीछे होने से कोई दिक्कत नहा है ध्यान दीजेगा अच्छा एक बात बताईए उसी तरह अगर a plus 1 बटा a का whole square हम करें तो इसमें भी confusion कि कोई गुंजाइस नहीं है क्योंकि दो चीज में से पहला को a दूसरा को b बोला गया यह a है और यह b है तो देखिए a square a plus b square मतलब 1 बटा a का a square a plus 2ab जैसी 2 है फर्मूला में 2 है a का मतलब a है अब b का मतलब 1 बटा a है अब देखिए यह क्या हो गया a square हुआ plus 1 का a square 1 जब की a का a square a square अच्छा इस दोनों का square है एक का भी और एक का भी plus यह a से a कट जागा क्योंकि नीचे में उपर में है 2 यानि हम कह सकते हैं कि a plus 1 बटा a का whole square a square plus 1 बटा a square plus 2 होता है उसी तरह हम अगर कहें कि x plus 1 बटा x का whole square क्या होगा तो जैसे यह है वैसा यहां आया था यानि यहां भी हमें x square plus 1 बटा x square अब plus 2 आ जाएगा यही बात है न दोस्तों जानते हैं वह जो ट्रिक बनता है न इसी का यूज किया जाता है और कोई बात नहीं है अब ज़रा ध्यान दीजेगा कैसे यह plus 2 plus minus 2 करने वाला जो इस सिस्टम बना है इसी से बना है इस फर्मूले को थोरा सा एक लाइन गायब करके लिख दिया गया है जैसे माल लीजिए आपको मैंने लिखा एकस पलस वन बटा एकस बराबर 5 अच्छा आप लोग हर बरायल नहीं है बहुत ज़्यादा सिखने के चकर में एक वीडियो में बहुत ज़्यादा नहीं सिखाएंगे पड़ा बेसिक से सुरू किया है इसलिए सुरू किया है न कि कोई भी विखती इसे देखे तो उसे पूरा समझ में आ जाए आईसी नहीं बोले हैं कि तीन पीढ़ी तक याद रहेगा अब पूरा देखिएगा हाई लेबल तक हम आपको पढ़ाएंगे पूरा सिरीच उसके बाद टेस्टो होगा अब 5,000 रूपया कैस पराई जो जितिएगा सिधा बात ना है देखिए अब कहता है कि X स्कौर पलस 1 बटा X स्कौर का मान क्या होगा X पलस 1 बटा X बराबर 5 है तो X स्कौर पलस 1 बटा X स्कौर का मान क्या होगा ज़रा ध्यान दीजिएगा इतो ट्रीक है जो आपको याद होगा 5 के स्कौर 25 पचीश में से दूग हटेगा 30 इह हुआ क्या है हम सोच रहे कि ये स्कौर वाला सिस्टम कहां से आएगा जब इसक स्कौर फिर प्लस B स्कौर मदलब इतना का स्कौर यहीं होगा अब प्लस 2 AB 2 AB 2 फर्मूला वाला A AB हो गया B के जगा 1 बटा X अचा देखिए आपको पता है X पलस 1 बटा X का भेलू 5 तो हम यहां रख लिए 5 ये 5 का स्कौर ये हमारा निकालना है X स्कौर प्लस 1 बटा X या तब बचा हमारा प्लस 2 प्लस 2 आकर घटेगा क्योंकि यह 25 है उधर प्लस 2 इधर आया तब माइनस 2 याद रखिएगा यहीं प्लस 2 इधर आके घट जाता है तो हम लोग कहते कि X पलस 1 बटा X का भेलू 5 है तो X स्कौर प्लस 1 बटा X स्कौर का मान पूछ रहा है यानि अगर यहाँ प्लस दिया हुआ है तो दू घटाना है यहाँ माइनस दिया हुआ है तो दू जोरना है यहीं करते हैं कहां से क्योंकि यह जो होता है A स्कौर प्लस B स्कौर प्लस 2 होता है इसलिए इधर आकर माइनस 2 हो गया अब देखिए X स्कौर प्लस 1 बटा X स्कौर 25 में भी बता भी दिया नहीं आता रहा होगा तो आप सीख गया होगे चलिए एक बात बताते हैं अभी हम लिखेंगे आप गलती कर दीजेगा देखिएगा आप कैसे गलत करिएगा हम अगर लिख दे x पलस 1 बटा चलिए हम माइनस दे देते हैं x माइनस 1 बटा x बराबर 7 तो बताईए x स्क्वार माइनस 1 बटा x स्क्वार का मान क्या होगा आप हो सके तो इस वीडियो को रोकर आप जबाब जरूर दीजेगा उसके बाद मेरा स्वलूसन देखिएगा मुझे लग रहा है कि हो सकता है आपने ऐसा किया होगा 7 के स्क्वार किया होगा माइनस है तो यहाँ 2 जोड लिया होगा तो 940 प्लस 2 आपका कितना हो गया 51 जबकि यह गलत है आपका अगर आपने यह जवाब दिया है तो गलत है आपका गलत का है होगया से सुनिए आपने क्या किया है पता है आपने किया होगा इसका square तो बताइए जरा x-1 बटा x का whole square करें आइधर 7 का भी square कर लेते हैं यह क्या आनेवला है जानते हैं x square plus 1 बटा x square होगा माइनस 2ab होगा बराबर 7 के square उन्चास होगा आप बताइए x square plus 1 बटा x square आई देखें x x कट गया था माइनस 2 बराबर हुआ उन्चास माइनस 2 जाकर x square plus 1 बटा x square बराबर 2 जाकर जुड़ गया तो एकावन पता है यह x square plus 1 बटा x square का माने कावन हुआ हमने यहाँ माइनस लिखा है ना समझ में आ रहा है जान भूज के आमने लिखा था आपसे गलती करवाने के लिए यहाँ देखिए माइनस है अभी आपको a square minus b square बलाई फर्मूला आप सिखिएगा तो भी सवाल बना पाईएगा ऐसा सवाल आता है लोग गलत करके या तक अभी यह कावन लिख लेते हैं या कभी साथ के square 49 करके दो घटा लेते हैं गलती करते हैं अब सुनिए ज़रा ध्यान दीजिए क्योंकि इसमें यहाँ माइनस नहीं होता है आपको याद है चलिए देखिए आप कहेंगे कि न न न न न न न आपको इतना बात पता होगा कि ए प्लस बी का होले स्क्वाइर होता है ए स्क्वाइर प्लस बी स्क्वाइर प्लस टूए भी इतना बात आप सबको पता है आए माइनस बी का भी होले स्क्वाइर होता है ए स्क्वाइर प्लस ही बी स्क्वाइर होता है माइनस टूए भी होता है 2AB वला में खाली माइनस होता है इस दोनों में इस समाने चीज रहता है A square plus B square इसमें भी A square plus B square आ इसमें भी होता है A square plus B square समझें अब नस नस को एकदम पकड़िए गनित के अब देखिए जड़ा ध्यान दिजे इस सवाल वह इसे को बनता जब यहाँ पर रहता क्योंकि मैंने अभी बोला कि A square plus B square आप माइनस 2AB तो आप समझ गए A minus B का होले square है और A plus B का होले square जब लिखा आप समझ गए A square plus B square माइनस 2 भी है दोस्तों A square plus B square A square plus B square यहाँ plus register चाहिए तो वो दो घटाने दो जुरने वाला trick लगेगा या तो जुरेगा या तो घटेगा लेकिन सवाल में जब पुछेगा तो यहाँ plus रहना ही चाहिए अब आप कहेंगे A minus रहेगा तो माइनस रहेगा तो बताएगे आ भागी एगा नहीं के वल बार-बार कहते हैं क्योंकि तेकी दुन्व में पोर अब यहाँ सोड़ी सूरी यहां माइनस म्फवी करन सब्सक्र का यहां यह प्लश रहेगा लेकिन यह दोनों चीज पर असेदूनों में अब ध्यान देजी अब मैं एक बात आपसे बताना चाहूंगा क्योंकि यहां अगर पल्स रहता तो माइनस है नह। हो ना था TO Christ describes कि यहां भूला सहर हाल में होना चाहिए आए यहां देखना भाइनस है कि पॉलस अगर माइनस है तो यहां पर दू जोड देना है साथ का स्क्वाइर करके दू जोड दिये उन्चास पॉलस दू हो गया हमरा एकावन इंस यही सवाल में अगर यहां प्लस रहता तो साथ का स्क्वाइर करना है अब पलस है तदूग हटा देना है उल्टा कम करना है 49 में से दूग जाता 47 लेकिन हर इस्थिती में यहाँ पलस ही रहता क्योंकि अभी मैंने आपको समझा दिया है अगर यह माइनस है अब देखे इतना कभेलू निकलना है अगर इसका स्क्वार कर लेते हैं एकस माइनस वन बटा एकस का इधर भी स्क्वार और इधर भी स्क्वार तो यह एकस स्क्वार पलस वन बटा एकस स्क्वार अब माइनस टू ए बी आ जाएगा परावर यह हो गया साथ का स्क्वार उन्चास x x cut गया अब बताईए x square plus 1 बट्टा x square अदू जाकर उधर जूड़ गया तो एक आवन हुआ न तो दोस्तों यहाँ plus रहना चाहिए इसलिए देखिए plus में करके value आया है अगर minus में रहेगा ता बात बदल जाएगा उस बात के लिए हमें क्या क्या सीखना होगा यह चलिए अब हम सीखते हैं उसको और एक आदा पे प्यार आया ध्यान दीजेगा दोस्तों अगर कभी a plus 1 बट्टा a बरावर x हो तो जरह ध्यान दीजेगा a minus 1 बट्टा a का value जैसे यह चीज प्लस में हो और इसका minus में पूछ ले तो root under यहाँ जो बहलू दिया उसका square माइनस में लाना है तक केवल minus 4 आपको इस formula को याद रखना है तब उधर हम घूमाते हैं आपको लेकर उसी तरह अगर a minus 1 बट्टा a बरावर x है तो सुन लीजिएगा अगर आप से पूछा जा रहा हो a plus 1 बट्टा a का मान तो लिखिएगा root under यहां x दिया है उसका square करना है अब plus में दिया है तब plus 4 करना है कुछ नरे भाई सुनो सुनो पलस में दिया माइनस में निकालना हो तो x square minus 4 x क्या है जो इसका value दिया है वही x है a minus 1 बट्टा a दिया है अगर minus में पता है plus में लाना है तो plus 4 करना है plus में पता है minus में लाना है तो minus 4 करना है plus में लाना है तो plus 4 माइनस में लाना है तो minus 4 न याद रहेगा रहेगा याद अब सुनिए देखिए अगर माल लेजिए आपको a plus 1 बट्टा a की value हमने दिया 5 और आप से पूछा कि a minus 1 बट्टा a का मान बताईए कुछ न करिए रूट अंडर लगाई अब 5 का a square करिए अब देखिए माइनस में लाना है तो minus 4 पांच के square 25 25 में से 4 गया तो 21 यहीं हो गया रूट अंडर 21 अब रुक जाईएगा रुक जाईएगा अगर आपको a plus sorry इस बार a minus 1 बट्टा a बराबर 7 और आप से पूछे कि a plus 1 बट्टा a का मान क्या होगा तो आपको करना है रूट अंडर अजो दिया उसका square है पालस बाला का भेलू दिया माइनस बाला का दिया है पालस बाला का पूछा है पालस बाला का लाना है तो पालस 4 माइनस बाला का लाना है तो माइनस 4 यह उन चास में चार जुर गिया कितना हो गया 54, नौर, चार तेरे यानि 63 हो गया ये हमारा इसका अंसर अब देखिए आपको अगर यी बात पता हो गया न अब किपना बात पता कर लीजिएगा, देखिए अब उस पर लेके हम आपको चलते हैं mistake नए अगर मान लीजे की question हमने दिया यदि यदि a plus 1 बटा a बराबर दे दिया 5 तो आप से पूछे लिया a square minus 1 बटा a square का मान क्या होगा दोस्तो आपको पता है एक बात अगर a square minus b square रहता है तो हम इसे a plus b into a minus b लिखते हैं इस formula को आपको याद रखना है जो आप बचपन से जानते होंगे अब जानते होंगे जैसे समझ लीजिए कि अगर 5 के square minus 3 के square है तो real में 25 में से 9 जा रहा है 16 आ रहा है यह ऐसे भी आ सकता है जब दोनों को जोड़िएगा 5 आ 3, 8 अब बराइकेट मतलब गुना अब 5 में से 3 घटा ये यही चीज न हुआ तो सुनिएगा जरा ध्यान दीजिएगा ध्यान दीजिएगा तो उसी तरह a square minus 1 बटा a square है तो हम a square minus 1 बटा a का whole square भी लिख सकते हैं क्योंकि एक का square फिर एक के रहेगा अब a square minus b square है मतलब एक बार जोड़के एक बार घटा के a plus 1 बटा a into a minus 1 बटा a ऐसे लिख सकते हैं दोस्तो ध्यान देना ध्यान देना इसको a square और इसको minus 1 बटा b square बोल सकते हैं इसको दोनों को एक बार जोड़कर लिखा जाएगा और एक बार घटा के लिखा जाएगा पक्का अब आपको a plus 1 बटा a का बहलू पता है 5 यहां रख लिजिए 5 आए minus 1 बटा एका मान आपको चाहिए समझे सुनिए सुनिए तब पलस बटा बहलू पता minus बटा बहलू पता है a plus 1 बटा a का बहलू पता है a minus 1 बटा एका लान है ता root under मैंने अभी बोला पांच का स्क्वाइर आप माइनस है ता माइनस में लाना है ता माइनस फोर 25 में से चार गया यहां 21 बस इसके जगह रख देना है root under 21 गुना होकर हो गया पांच रूटे का यह सही अंसर है इस सवाल का अइसा नहीं कर देना है कि के बल देखो एक्जाम में जबाएगा तो दिमागी ने तुमको काम करेगा आप तो ट्रीक रट ले हैं डाइडेक्ट में आप समझें उम्झे ता कुछ हाए नहीं सीधा आप ट्रीक रटके गए हैं आप रटके गए हैं एप पलस वन बटाई ब आप 5 रूट कैसो रहेगा नन भी रह सकता है ता आको देखके मरना है इधर पलस रहेगा तभी यह उउकाम करूएगा दूं जोरने या दूं घटाने व़ला दूं दू जोरना या दू घटाना इधार वाला चिन पर निर्भर करता है अगर पलस है तदू घटेगा माइनस है तदू जूटेगा लेकिन वैसे सवाल में यहाँ पलस होना 100% जरूरी है ठीक है आईये दोस्तो ध्यान दीजैगा अगर माल लिजे एकस माइनस वन बटा एकस बरावर सात है तो आपसे पूछ ले एकस फ्कौर माइनस वन बटा है केसे स्कौर का मान क्या आपको समद जाना है जैसे ही x square minus 1 बटा x square है मतलब a square minus b square है तो इसको तो हम x plus 1 बटा x आए एक बार x minus 1 बटा x लिखेंगे क्योंकि a square minus b square के form में है a plus b into a minus b अब एक वो का भैलू हमको पता है इसका भैलू हमको पता है साथ और इधर बाला का भैलू नह पता है तो x minus 1 बटा x का भैलू साथ तो x plus 1 बटा x का भैलू रे भाई इस साथ का a square अब पलस में है तो पलस फोर उन चासा 4 हो गिया तिरेपन यानि यहां root अंडर तिरेपन आया तो 7 root तिरेपन इंसर हो गिया अब आप चाहोगे तो ऐसे सवाल मुहजावानी बनातोगे देखिएगा दोस्तों बस एक एक छोटा छोटा केवल चीन थोड़ा सा बदल देने से सवाल का कैसे टाइप बदल जाता है माली जी इसके जगह हम पलस कर दिए ठीक है या चलो इसको हम minus रखते है यहां हम plus कर लेते हैं तब क्या है तब कोई दिक्कत ही नहीं यहां जब plus आ गया तब तरे भाई यहां plus अगर आ गया तो अब यह जो भैलू दिया है इसका ते square करना है यहां minus दिया तो जोड़ देना अब plus रहता तो दू घटा देते है लेकिन यहां 100% plus होना जरूरी है अगर यहां plus है तो a square plus b square या तो यह plus b के whole square वला में जा रहा होगा या यह minus b के whole square में तो अगर यहां minus है तो a minus b के whole square पर बनेगा अगर यहां plus है तो a plus b के whole square पर बनेगा लेकिन यहां plus रहेगा तो तो अब क्या करना है 7 के स्क्वार माइनस है तो 2 जोर देना है 49 सा 2 सीधा 51 हो जाता है ठीक है लेकिन यहां अगर माइनस आता है तब बात चिंज हो जाता है चलिए आगे कुछ सवाल देखते हैं चलिए एक सवाल लिखते हैं एक्स प्लस वण बटा एक्स बबरावर रूट 5 तो हमें बताना है एक्स एसक्वार माइनस वण बटा एक्स स्क्वार का मान क्या होगा जरा ध्यान दीजेगा क्या करना है इसको हम x plus 1 बटा x एक बार और एक बार x minus 1 बटा x लिख सकते हैं इसको दिखिए जब plus बला का value पता है तो हम root 5 तो यहां रख लेंगे लेकिन minus बला का मान लाना होगा यानि x minus 1 बटा x का मान लाना होगा तो हम क्या करेंगे root under जब कोई चीज पॉलस करके दिया हो minus में पूछे तो root under लिखना है जो value है इसका square root 5 का square उसके बाद minus मिलाना है तो minus 4 plus मिलाना होता plus 4 square से root कट गया 5 में से 4 गया हुआ root under 1 यानि 1 का बढ़ मुल 1 यानि केवल यहां लिखना है 1 अब यह हो गया आपका root 5 चलिए आगे बढ़ते हैं आईए दोस्तों एक सवाल और ऐसा ही इसको आप जानते हो लिखोगे x plus 1 बटा x into x minus 1 बटा x लिखोगे अग plus बला का value पता है तो हम रख दिये root under साथ लेकिन इसका value लाना है तो जब plus में दिया है minus में पुछे minus में दिया हो plus में पुछे हमें फर्मूला याद है अब minus में लाना है तो भईया क्या करना है root under तो लगाना है जो फर्मूला बताया था अब यह जो बहलू है उसका square करके minus में लाना है तो minus 4 square से root कटा कुछ और बात देखते हैं, सिखते हैं, समझते हैं दोस्तों, आपको पता है अगर माल लिजिए कि A पलस 1 बटा A लिख दे बराबर 3 लिख दे और पूछ ले कि A के पावर 4 माइनस 1 बटा A के पावर 4 का भैलू क्या होगा देखो अगर आपको यहाँ पलस रहता, तब कोणो दिक्कत ना है हमेशा जब पुछने वाले के तरफ पलस होगा, तो समझ जाईएगा कि उस सवाल या तो A पलस B के होले स्क्वार में होगा या A माइनस B के होले स्क्वार में होगा कहां से पता चलेगा? यहां से अगर यहां भी plus है तो समझ जाएए यहां भी plus है A plus B के होले स्क्वाइर में ही बनेगा यहां minus है यहां plus है फिर भी A minus B के होले स्क्वाइर में बनेगा यहां minus है तो A minus B के होले स्क्वाइर पर बनेगा यहां plus है तो A plus B के होले स्क्वाइर पर बनेगा लेकिन दोनों condition में यहाँ plus होना जरूरी है लेकिन अब ज़रा ध्यान दिजिएगा पहले ये बात हम बता देते हैं और कहीं वहाँ minus रहेगा तब क्या होगा पहले plus बला देखते हैं इसमें क्या करना है इसका trick ये है कि सीधा एक बार 3K square करिए अब plus 2 है अब फिर दूग हटा लीजिए 49 में से दूग गया 47 इसका सही अंसर हो गया 47 लेकिन हो सकता है आपके दिमाग से निकल गया होगा कि यह चीज हुआ कैसे पहले हम उसको सीखते हैं उसके बाद हम trick पर चर्चा करेंगे तो यह trick है जरूरी लेकिन वो trick याद कैसे रहेगा यह देखिए दोस्तों अगर इसका square करिए तो a plus 1 बटा a का whole square और उधर 3 का square तो a square plus 1 बटा a square अब plus 2 a b बरावर यह 9 a से a गया हमारा a square plus 1 बटा a square अब बरावर हुआ दू जाके उधर घट गया तो 7 हो गया अब पुना है square करेंगे हम लोग क्या करेंगे पुना बर्ग करेंगे पुना वर्ग करते हैं तो a square plus 1 बटा a square का भी वर्ग होगा अब बरावर 7 का भी वर्ग होगा यह हो जाएगा देखिए इतना का square करिएगा a square का a square a square हुआ अब पलस 1 बटा a square का square प्लस b square हुआ a square प्लस b square अब इस बार इपुरा a कहलाएगा आई पुरा b कहलाएगा अब देखिया प्लस 2 एभी 2 a आई ए कहलाएगा b अब आबर साथ के स्क्वाइर कितना हो जाएगा उनिचास हो जाएगा गौर करिएगा यहां पर किसी भी संख्या के पावर पर पावर अब बढ़ाई के तो पावर में पावर गुना हो जाएगा Ak power हो जाएगा भी या 4 यहाँ हो जाएगा फिर 1 गटा ak power 4 क्योंकि 1 का square तो उतना ही ak square का square ak power 4 यs square से square कट गया बचा है फलस 2 रबाबर हमारा है 49 अब क्या करना है अब हमें तो ak power 4 पलस 1 गटा ak power 4 और ये देखिए प्लस दू धर जाकर माइनस दू हो गया तो 47 हो गया, बात समझे, चलिए, आगे देखते हैं, देखिए दोस्तों, तो ऐसे सवाल को हमें क्या करना चाहिए, हमें करना चाहिए, कि यहाँ प्लस है, इधर प्लस में पूछ रहा है, तब तर्टेंसोने नहीं है, चाहिए यहाँ माइनस रहे या पलस रहे इधर पलस रहना चाहिए तब ही वह सवाल एंट uh होल इस्वाइर में है यह माइनसths के होल के मैं मा इनस होट करके तो जूटे यहाँ आपको vord बनाना है तot होगा तबुनह बड़ख करते हैं न ताइम ऐसा हो जाएगा अब आस साथ के स्क्वाइर 49 अफिर दूग हटाई यानि साथ के स्क्वाइर करके दूग हटाई आपका एंसर 47 हो गया अब मुझे उमिद है कि आपको यह हमेशा के लिए याद रहेगा कि क्यों मैंने दूबार इसक्वाइर किया अपने प्रोसेस में समझ लिया है इसको अब जरा ध्यान दीजिएगा अगर यहां पर एप्लस वन बटा एवर आवर तीन ही कुस्चन में तो एक पावर फोर प्लस वन बटा एक पावर फोर समझ गए लेकिन केवल यहां माइनस हो जाएगा तब इसा ट्रीक ना काम करेगा आई दू घटा व्य पहलिए तो इसको आप A square आम माई A square पुलस एड़र फिर लिखियेगा A square माईनस वन बटा A square कई से लिखाया पता चला ना देखी लिखाया एके पावर फोर आम बटा पावर फोर था यह तो इसको हमने A square का A square कर लिया 1 बटटा a square का b square कर लिए अब का हुआ अफिर इन दोनों को घटा के तहichte a square minus 1 बटा a square हुआ इसलिए हुआ समझ गए अब चलिए चलिए अब देखिये आई रहने देते हैं क्योंकि इसका वेलू निकालना आसान है इसको फिर लेंगे पलस डश्वन अब पता है इसका तो मान पता है ना लाश्ट का पता है इसका भी मान निकालने हमको आता है इसका भी आता है देखिए ना A square plus 1 बटा A square का निकलना है यहो पलस में आई पलस में रहे तो सीधा 3 के A square करेंगे यह पलस में रहेगा तो यहाँ पलस है तो दूग हटा लेंगे 3 के A square 9, 9 में से दूग या 7 अब सुनिये अब हमको तो इसका value पता चलिए A square plus 1 बटा A square का value 7 इसका value चाहिए आप ही बताइए अभी थोड़ा दिर पहले आपको बताएं है कि जो चीज पलस बला का value देगा IC के minus में पूछेगा ता root under इतीन का A square minus 4 minus मिलाना है तो minus 4 plus मिलाना है तो plus 4 अभी 9 में से 4 गिया तो हुआ root under 5 अब यहां हम रख देंगे root under 5 भाया सतिया एक कोईस आर रूट पाँच आपका जवाब हो गया ठीक है मुझे उमीद है कि आपको यह चीज समझ में आ गया होगा एक question हम लिख देते हैं और इक question का comment नीचे करके जरूर बताईएगा आपके सामने question केबल मैंने यहां दे दिया है चार आपको इसका सही जवाब type करना है नीचे comment box में बताना है इस वीडियो को यहीं तक रोखते हैं और मुझे उमीद है कि अच्छा से आप समझ गया होगा अगर अच्छा लगा है तो जरूर कमेंट करके आपका एक्जाम होने वाला है उननीस चार दू हजार बीस को पांच विद्यार्थी को एक एक हजार रूपिया प्राइज मिलने वाला है जो पांच टॉप होते हैं उसमें लाइब टेस्ट कैसे देना है जहां धुरीन आयप है जिस पर मेरा पेड कोर्स चलता है उसमें ये चलता है लाइब टेस्ट और टेस्ट बिलकुल फिरी है नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने लिंक दे दिया है वहाँ से आप जाकर देख सकते हैं ठीक है मिलते हैं फिर अगली वीडियो में और आगे जो अलजेबरा का टेस्ट होगा केवल अलजेबरा से ही टेस्ट होगा पूरा टॉपिक पढ़ाने के बाद उसमें भी पराईज देंगे और जितना बात हम पढ़ाएंगे वहीं से कोस्टन आएगा टेस्ट में इस बात को ध्यान रखिएगा तक खूब मजे से पढ़िए खूब दम लगाके पूरा एगो फेर कोफी बनाईए और उसको लिखिए एक दम बेसिक से जितना बात हम या मुझावानी पढ़ाते बीना देखे वह इसे ही आप भी खुद से लिखिया बनाईए हर किसी को एक दम आना चाहिए ऐसे जैसे आप खुद टीचर हो चलिए मिलते हैं आगली वीडियो में Thank you, Best of Luck